दोस्तों, सावन में इस कथा का बहुत ही ज़्यादा महत्व है, तो चलिए शुरू करते हैं इस कथा को। Om Namaha Shivaya. कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतं हृदयारविंदे भवं भवानी सहितं नमामि। भवं भवानी सहितं नमामि। एक गांव में एक बूढ़ी माई और उसका बेटा रहते थे। वह खेतों में खूब मेहनत करते थे। बूढ़ी माई ने सोचा, अब बेटे की शादी करवा देनी चाहिए। उसने एक अच्छी लड़की देखकर बेटे की शादी करवा दी। उसकी बहू बहुत सुशील और संस्कारी थी। वो महादेव की परम भक्त थी। सुबह जल्दी उठकर वो भगवान की पूजा अर्चना करती थी। कुछ महीने बाद सावन का महीना आ गया। उसने अपनी सास से पूछा, माता जी, मैं प्रतिदिन मंदिर में शिवलिंग पर जल अर्पित करने जाना चाहती हूँ। बूढ़ी माई बोली, तुम घर पर ही पूजा कर लेना, मंदिर जाने में वक्त बर्बाद होगा। उतने समय में तुम घर का काम निपटा लोगी। ऐसा सुनकर बहू बहुत उदास हो गई। वह कुएं से जल भरने जा रही थी, तब उसने दो लड़कियों को हाथ में पूजा की थाली लेकर मंदिर जाते हुए देखा तो उसने पूछा, तुम लोग कहाँ जा रही हो? लड़कियाँ बोली, हम मंदिर जा रहे हैं, पर तुम इतनी उदास क्यों हो? बहू ने सारी बात बताई तो वह लड़कियाँ बोली, तुम रोज इसी समय पानी भरने आया करना, जिससे तुम हमारे साथ मंदिर जा सकोगी। बहू बोली, पर मैं घर से थाल सजाकर नहीं आ सकती, मेरी सास को पता चल जाएगा। लड़कियों ने कहा, तुम हमारी थाली से ही पूजा कर लिया करना। बहू खुश हो गई। प्रतिदिन वो उन्हीं लड़कियों के साथ मंदिर जाने लगी। सावन का आखिरी दिन आया, तब बहू ने सोचा, आज तो मुझे कुछ अपना शिवलिंग पर अर्पित करना चाहिए। उसने अपनी नाक की नथ निकाल कर उसे धोकर शिवलिंग पर चढ़ा दिया। घर आकर वो अपनी सास से दूर दूर रहने लगी। उसकी सास ने फिर भी उसको देख लिया और उससे पूछा, बहू तुम्हारी नथ कहाँ है? वो बोली, मुझे नहीं पता माताजी, शायद कहीं गिर गई होगी। सास ने पूछा, आज तुम कहाँ गई थी?
वहीं जाकर ढूंढ लेंगे। बहू बोली, पहले कुएं से पानी लेने, उसके बाद उपले थापने गई थी। वो दोनों उपले निकालने लगी। दोनों के उपले हटाने पर दोनों उपलों में नथ निकली। सास ने कहा, नथ तो एक थी, दो कैसे हो गई? तब सास ने सारे उपले हटाए तो सब में नथ निकली। सास ने पूछा, यह माजरा क्या है? तब बहू ने माफ़ी मांगते हुए कहा, मैं रोज़ शिव मंदिर में पूजा करने जाती थी, आज मैंने अपनी नथ शिवलिंग पर चढ़ा दी। यह शिव जी की पूजा का ही फल है। सास बोली, अगले साल सावन में हम दोनों ही पूजा करने साथ चलेंगे। अगले सावन में दोनों सास बहू ने साथ पूजा पाठ की। इससे बूढ़ी माई के घर में खूब रुपया पैसा हो गया और बहू को एक सुंदर पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। जैसे भोलेनाथ ने बूढ़ी माई और उसकी बहू को दिया, वैसे ही भोलेनाथ की पूजा करने वाले सबको दें। हे भोलेनाथ, आपकी महिमा अपरंपार है। जय शिव शंभू, जय Shiv Shankar, Om Namaha Shivaya. तो दोस्तों, ये थी आज की कथा और आशा करते हैं कि आपको मेरी यह कथा पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी यह कथा पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पास में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। Om Namaha Shivaya.